सब्सक्राइब कीजिए मेरे youtube channel को और साइड में जो बेल आइकन है इसको भी प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि इस चैनल के लेटेस्ट अपडेट वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। Hello guys, welcome back to my new video. तो दोस्तों whatsapp में कुछ दिन पहले एक अपडेट आया था, जिस अपडेट के दौरान whatsapp में एक नया फीचर जुड़ गया है। तो ये जो फीचर है ये बहुत ही कमाल का फीचर है। तो इस फीचर को यूज करके आप अगर अपने किसी दोस्त को कोई photo या फिर वीडियो सेंड करेंगे तो वो बंदा अगर उस photo या फिर वीडियो को एक बार देख के फिर बैक कर देगा तो फिर से उस photo या फिर वीडियो को नहीं देख पाएगा। यही इस फीचर का खासियत है। तो अगर आप लोगों को नहीं पता है कि ये फीचर कौन सा है तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखते रहिए, क्योंकि इस video में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि ये फीचर कौन सा है, आप लोगों को कहाँ मिलेगा और इसको यूज कैसे करना है। और अगर ये फीचर आप लोगों को अभी तक नहीं मिला है तो टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो को अंत में मैं आप लोगों को ये भी दिखाऊंगा कि ये जो फीचर है ये आप लोग अपने whatsapp में कैसे ला सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमोल, स्वागत है आप सभी का मेरे youtube channel पर। तो बिना देर किए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों ये जो फीचर है इसका नाम है View Once. तो चलिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि ये वाला जो फीचर है ये आप लोग को कहाँ मिलेगा और इसको यूज़ कैसे करना है। तो नॉर्मली हम लोग whatsapp पे किसी को भी अगर कोई photo या फिर वीडियो को सेंड करना चाहते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे जो कैमरा वाला आइकन है यहाँ पे प्रेस करते हैं। प्रेस करने के बाद वो photo या फिर वीडियो को सेट करते हैं, फिर यहाँ से इसको सेंड कर देते हैं। लेकिन आप लोग अगर ऐसे ही सेंड कर देंगे तो ये वाला जो फीचर है ये काम नहीं करेगा। तो इसको करने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ऐड कैप्शन के साइड में यहाँ पे एक आइकन है जहाँ पे वन लिखा हुआ है और एक सर्कल रहेगा जो धीरे धीरे डिसअपेयर हो जा रहा है। तो सारा फंडा इसी आइकन में है। तो आप लोग को क्या करना है, photo या फिर वीडियो को सेंड करने से पहले ये वाला आइकन को एक बार प्रेस कर देना है। प्रेस करते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं photo set to view once, मतलब ये एक्टिवेट हो गया है। अभी क्या करना है, आप लोगों को इस photo को सेंड कर देना है, बस इतना सा ही काम आप लोगों को करना है। बाकी का जो काम है वो whatsapp खुद कर लेगा। तो चलिए इसको सेंड करते हैं। तो सेंड करते ही आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो photo यहाँ पे दिख नहीं रहा है, यहाँ पे सिर्फ photo लिखा हुआ है। तो photo सेंड हो गया। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे photo चला गया है। तो यहाँ पे भी उसी तरह से बाहर से photo नहीं दिख रहा है, यहाँ पे सिर्फ photo लिखा हुआ है। तो चलिए इसको यहाँ पे प्रेस करते हैं। तो प्रेस करते ही आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे photo जो है वो दिख गया और दूसरे मोबाइल पे यहाँ पे ओपन लिखा हुआ आ गया, मतलब दूसरा वाला जो बंदा है उसने photo देख लिया। तो आप लोग यहाँ से photo को देख सकते हैं, लेकिन photo को देखने के बाद जब भी यहाँ पे बैक कर देंगे तो फिर से इस photo के अंदर नहीं जा पाएंगे। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं बैक कर देता हूँ। तो बैक करने के बाद यहाँ पे ओपन लिखा हुआ आ गया। अभी मैं अगर यहाँ पे प्रेस करता हूँ तो ये photo फिर से ओपन नहीं होगा। तो यही है इस फीचर्स का खासियत। इसी तरीके से अगर आप कोई भी वीडियो को अगर सेंड करेंगे तो सेम तरीके से वो अगर एक बार वो वीडियो देख लेगा और बैक कर देगा तो फिर से वो वीडियो को नहीं देख पाएगा। तो है ना कमाल का फीचर। तो चलिए मैं अभी आप लोगों को बताता हूँ कि अगर आप लोगों के फोन में ये वाला फीचर नहीं आया है तो आप लोग इसे कैसे ला सकते हैं। तो ज़्यादा कुछ करने का जरूरत नहीं है आप लोगों को। आप लोगों के फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर तो है ना, तो उसमें जाइए और whatsapp को कर दीजिए अपडेट। तो ये जो फीचर है ये आप लोगों के फ़ोन में अपने आप आ जाएगा। और अगर आप लोगों का whatsapp जो है वो अपडेट नहीं है और कोई अगर आप लोगों का ऐसा कोई photo भेजता है तो आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का मैसेज आएगा।
तो दोस्तों ये जो अपडेट है ये है तो बहुत ही कमाल का, लेकिन मुझे लगता है कि whatsapp इससे भी बेहतर कर सकता था। मतलब मान लीजिए अभी तो सभी लोगों को इस अपडेट के बारे में पता नहीं है, लेकिन जब ये सब लोगों को पता चल जाएगा तब तो कोई भी इस मैसेज को देख के समझ जाएगा कि ये जो photo या फिर वीडियो है ये फिर एक बार देखने के बाद ही डिलीट हो जाएगा। तब वो लोग क्या करेगा, इस photo को स्क्रीनशॉट ले लेगा या फिर वीडियो को स्क्रीन रिकॉर्ड कर लेगा। तो इस अपडेट का क्या फायदा? तो मुझे लगता है कि whatsapp को ऐसा कुछ अपडेट लाना चाहिए जिससे कि whatsapp में कोई भी स्क्रीनशॉट ना ले पाए या फिर स्क्रीन रिकॉर्ड ना कर पाए, तभी ये जो अपडेट है ये और भी स्ट्रांग हो जाएगा। और आप लोगों को क्या लगता है वो कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा, और साथ में ये भी बोलना मत भूलिएगा कि आप लोगों को ये अपडेट मिला है या फिर नहीं मिला है। तो दोस्तों वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ये जो वीडियो है अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। और चैनल पर अगर आप नए हैं, मतलब आप अगर पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और उसके साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.